तो टोड़ी हम लोग करेंगे वैक्सो रोल ओन हीटर से की हेल्प से वैक्सिंग आप लोगों ने भी पहले देखा है या नहीं I don't know बट यहाँ पर मेरे चैनल पर तो यह फर्स्ट वीडियो है जो मैं आप लोगों के साथ शेर कर रही हूँ तो देखें यहाँ पर हमें सिर्फ इतनी सी चीजों की जर नीड है जैसे की यहाँ पर हो गया वैक्स रोल ओन हीटर और आप्टर वैक्सिंग ओईल और कुछ टेलकॉम पाउडर तो देखें इसको ओन करना है 5 डिग्री पे और यह है वैक्स ओ वैक्स और यह वैक्स जो अभी मैंने दिखाया आप लोगों को देखें यहाँ पर हम लोग इसको 5 डिग्री पर वाम करने के लिए छोड़ेंगे इसको गरम होने के लिए 20-25 मिनेट लगता है उसके बाद यह गरम हो जाता है और इसको इसी तरह से मशिन में जब तक हम लोग वैक्सिंग कर रहे है तब तक अब इसको ओन करके ही रखना होता है तो चलिए अब हम करेंगे वैक्सिंग जस्ट मशिन को उठाना होता है और इस तरह से रोल आउन करते हुए नीचे की तरफ आना है यह तो सेम हमारे वैक्स के जैसा ही अपलाई करना होता है जैसा कि हमारी जो हैर की ग्रोथ होती है उसके अक्वाडिंग अपलाई करना है न इसको पूल कर देंगे बहुत इजीली यह पास से साथ मिनट में आइटिंक हो जाता है हमारा फुल हैंड वैक्स एंड मुझे इसके अंदर सारे की सारे प्लस पॉइंट लगे बहुत अच्छा लगा ना हाथ को लगने की जंजट ना चटका लगने की जंजट बिलकुल कु अपलाइ करते तो कम जयादा हो जाता है बट इसमें बहुत कम वैक्स लगता है इसमें यहाँ पर एक चीज़ देखने की बहुत ज्यादा लीड है कि क्लाइंट के जिस एरिया पर हमने एक बार अपलाइ कर दिया है वहां पर हम लोग दुबारा से अपलाइन नहीं कर सकते जो wax यहां पर 腫ोट गया है हमारे हथ पर सॉरी हमारे हैंस पर तो वहां पर यह wax निकलता भी नहीं है बिलकुल भी पानी पानी की Хोल्ट से तो बिलकुल निये यहां पर हमें दिया जाता है rica wax का लेत्ड़ कर सकतें कितनी जल्दी जल्दी में apply कितनी फड़ा फड़ मेरा काम हो रहा है पास से साथ मेंट के अंदर दोनों हाथ बहुत इजली हो जाते सो असलाम लेकुम माई यूटीव फैमली कैसे आप सब आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताईए अदर वीडियो तो आप लोगों ने मेरी देखी है वैक्सिंग की सो देखिए एज़स्ट वैक्स होने के बाद हमने अगर ऑईल अपलाए कर दिया तो उसके बाद ये वैक्स अपने आप मेल्ट होकर निकल जाता है सो उसके बाद कुछ भी नहीं करना है और बहुत ज्यादा ध्यान रखना है कि स्कीन पर डबल से नहीं लगाना है थोड़ी कुछ बाते हैं जो जिसको ध्यान में रखना है आगे मेरी और अधर वीडियो आएगी आप लोगों को बहुत बहुत कुछ सीखने को मिलेगा फ्रेंस सो देखिए यहाँ पर मेरा वैक्स कम्प्लीट हो गया है आप लोगों कैसे लगा जरूर कमेंट करके बताना